Welcome to Mahendra's live classes. Good morning to all students. Alka Nandini ji हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। देखिए आज का जो टॉपिक है हमारा क्या है, मेंसुरेशंस। लास्ट क्लास में हम लोगों ने क्या पढ़ा था, डीएस डाटा सफिशिएंसी पढ़ा था, और हमने इससे पहले आपको Q1 Q2 पढ़ाया था। मैंने आपको बताया था कि डाटा सफिशिएंसी में आपको सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं होती, आपको ऑप्शन के थ्रू आपको चेक करना होता है कि आंसर आपका निकलेगा या नहीं। Q1 Q2 में आपका सिंपल सा चीज़ आपको सॉल्व करके वेरीफाई करना होता था कि आंसर हमारा निकलेगा और उसमें ग्रेटर वैल्यू कौन सी होगी और कौन सी स्मॉलर वैल्यू। देखिए ये जो टॉपिक आपका मेंसुरेशन आपका दिया गया है आईबीपीएस के आरआरबी क्लर्क में, देखिए mensuration, good morning all, Alak Nandini, Sakshi and Abhinav and Abhinav Sharma ji, सभी को गुड मॉर्निंग। देखिए आज का जो टॉपिक हमारा मेंसुरेशन, आपको पता होना चाहिए कि मेंसुरेशन एक बहुत बड़ा टॉपिक है अपने आप में। लेकिन हम अगर बैंक की प्रिपरेशंस करते हैं तो बैंक की प्रिपरेशंस में आपका एक से दो नंबर होता है, उससे नंबर का ज़्यादा का आपका मेंसुरेशन नहीं आता है। अगर उससे ज़्यादा का मेंसुरेशन नहीं आता है तो सिंपल सा चीज़ यहाँ पे जो हमारे पास क्वेश्चन बनते हैं वो केवल और केवल आपके फॉर्मूला बेस के बनते हैं। अगर फॉर्मूले बेस के बनते हैं तो हमें फॉर्मूले याद होना चाहिए। जैसे सिंपल सा चीज़ है, मेंसुरेशन के दो पार्ट होते हैं, एक आपका टू डी पार्ट होता है और एक आपका थ्री डी पार्ट होता है। टू डी का मतलब होता है two dimension and three D का मतलब होता है आपका थ्री डायमेंशन। तो टू डायमेंशन में वो फिगर आते हैं, जैसे प्लेन फिगर होते हैं, जैसे आपका ट्रेंगल्स हो गया, ट्रेंगल्स में आपका equilateral triangles, okay, equilateral triangles, isosceles triangles, right angle triangles, ये सारे आपके ट्रेंगल्स आते हैं। अब रही बात अगर क्वाड्रेटल की बात करें, चतुर्भुज की बात करें, तो समांतर चतुर्भुज, समलंब चतुर्भुज एंड समचतुर्भुज और आयत हो गया, वर्ग हो गया, मतलब इंग्लिश में बोले तो रेक्टेंगल, रोम्बस, ट्रेपेजियम, इस टाइप के आपके पार्ट होते हैं। उसके बाद सर्किल हो गया। तो ये जब हम आपको बता रहे हैं तो इनके आपको फॉर्मूले याद होना चाहिए। जैसे सबसे पहली चीज़ अगर हम बात करें ट्रेंगल की, तो ये पता होना चाहिए कि अगर ट्रेंगल्स होता है तो ट्रेंगल्स की तीनों इंटरनल साइड का सम कितना होता है, 180 होता है। ट्रेंगल की एरिया निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, one upon two base into height होता है। कभी भी अगर ट्रेंगल्स की एरिया निकालने को पूछेगा, one upon two base into height. अगर बेस और हाइट ना दी गई हो, तीनों साइड अगर आपके पास दी गई हो, तो सिंपल सा चीज आप हीरोन्स फॉर्मूला भी लगाते हैं, और Heron's formula equal to delta equal to क्या होता है, under root S into S minus A into S minus B where S minus C. और एस आपका क्या होता है, सेमी पैरामीटर होता है, इसलिए एस इक्वल टू होता है A plus B plus C by क्या होता है आपके पास, टू होता है। ठीक है, तो आपको ट्रेंगल्स की ये एरिया निकालने के फॉर्मूले पता होना चाहिए। ट्रेंगल्स के बाद जैसे इक्विलेटरल ट्रेंगल्स हो गया, तो इक्विलेटरल ट्रेंगल्स में तीनों साइड्स आपस में क्या होती हैं, बराबर होती हैं। एवरी एंगल्स आपका सेम होता है। फॉर्मूला आपका three root, root three by four A square होता है, और पैरामीटर आपका क्या होता है, फोर, तीनों साइड का सम होगा, तो सिंपल सा चीज थ्री हो। तो ये जो रही बात कि जब हम क्वेश्चंस लगाएंगे तो क्वेश्चंस लगाते समय हमें ये फॉर्मूले याद होने चाहिए, क्योंकि अगर हमें फॉर्मूले नहीं याद होंगे तो हम लगा नहीं पाएँगे, क्योंकि बिना फॉर्मूले के आपका मेंसुरेशन। अब रही बात प्रूविंग के बेस पर अगर करें तो प्रूविंग पे बेस करने के लिए इतना टाइम नहीं होता है कि हम फॉर्मूले को प्रूफ करें और निकालें, तो इसलिए बेटर होगा कि आप ऑप्शन के सॉरी बेटर होगा कि आप फॉर्मूले याद कर लीजिए। फॉर्मूले जैसे अगर हमने कहा ट्रेंगल्स याद कर लीजिए, ठीक है, जो जो मैं बताता हूँ एटलीस्ट उतने आप याद कर लेंगे तो आपके लिए सफिशियंट होगा बैंक के एग्जाम के लिए। ट्रेंगल्स के में आपका इक्विलेटरल ट्रेंगल्स हो गया, आइसोसेल्स राइट एंगल ट्रेंगल्स। अब आपको सिंपल सा चीज है, ट्रेंगल की एरिया निकालने का एक फॉर्मूला ये याद होना चाहिए, one upon two base into height. अगर ट्रेंगल्स की तीनों साइड्स आपके पास नहीं दी गई हैं, तीनों साइड दी गई लेकिन तीनों आपकी सेम नहीं है, डिफरेंट डिफरेंट है, तो आपका एक फॉर्मूला होता है delta equal to under root S into S minus A into S minus B into S minus C, where S semi perimeter होता है और S equal to A plus B plus C by क्या होता है, टू होता है। उसके बाद अगर हम बात करें क्वाड्रेटल की बात, क्वाड्रेटल की एरिया निकालने का, क्वाड्रेटल का पेरीमीटर निकालने का, रोम्बस का, ट्रेपेजियम का, रेक्टेंगल का, जैसे अगर हम बात करें छोटे, आपको ये फॉर्मूले लिखे होने चाहिए साथ में याद, जैसे रेक्टेंगल की बात करें, रेक्टेंगल की एरिया निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, लेंथ इनटू ब्रेथ। रेक्टेंगल का पेरीमीटर क्या होता है, ट्वेल्व प्लस बी। रेक्टेंगल का डायगोनल क्या होता है, under root L square plus B square. तो जब आप क्वेश्चंस लगाओगे तो जैसे नाम आया कि सिंपल सा चीज पेरीमीटर निकालना है स्क्वायर का, तो तुरंत आपके दिमाग में आया कि स्क्वायर की चारों साइड आपस में बराबर होती, इसलिए पेरीमीटर आपका क्या हो जाएगा, फोर ए हो जाएगा। तो क्वेश्चंस लगाते समय ये सारी चीजें अगर आपको पता है तो आपको कोई प्रॉब्लम फेस नहीं होगी। वैसी सिंपल सा चीज क्यूब हो गया, क्यूबाइट हो गया, सिलेंडर हो गया, कोन हो गया एंड क्यूब हो गया, क्यूबाइड हो गया, सिलेंडर हो गया, कोन हो गया और स्पेयर होगा, इतना एटलीस्ट आपको पता होना चाहिए। और इधर आपका मेंसुरेशन में जो पार्ट है टू डी और थ्री डी में कुछ की एरियाज निकालने को पूछता है, कुछ का वॉल्यूम निकालने को पूछता है। तो एटलीस्ट आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप प्रिपरेशंस करते हो तो इनफैक्ट आपको मेंसुरेशन के फॉर्मूले इतने ज़रूर याद कर लें। ट्रेंगल्स की एरिया निकालने का फॉर्मूला, क्वाड्रेटल की एरिया निकालने, क्वाड्रेटल में रेक्टेंगल, रोम्बस, ट्रेपेजियम, पैरेललोग्राम्स, इनके सबकी एरिया निकालने के, पेरीमीटर निकालने के और डायगोनल निकालने के फॉर्मूले याद कर लीजिए। सर्किल का सरकमफ्रेंस, सर्किल का रेडियस, डायमीटर में रिलेशंस एंड सिंपल सा चीज एरिया ऑफ सेक्टर सर्किल का, इतना पढ़ लीजिए। उसके बाद क्यूब में क्यूब का वॉल्यूम, क्यूब का lateral surface area, total surface area, cuboid का भी लिटरल टोटल एंड डायगोनल निकालने का फॉर्मूला, सिलेंडर का भी कोन का वो सिलेंडर और कोन का भी वॉल्यूम का formula and lateral surface area and total surface area, similarly cone का भी, और उसके बाद स्फीयर का। इतने फॉर्मूले आपको याद होंगे तो आपको बैंक में जो क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं वो एटलीस्ट आप लगा लोगे। और पाइथागोरस थ्योरम तो सभी को पता होगी, क्या कहती है, as a square hypotenuse will be equal to sum of other two sides of square sum. Hindi में बोले तो कर्ण पर बना वर्ग शेष दो भुजाओं के वर्ग के योग के बराबर। ये मैंने एक सिंपल सा एक नॉर्मल आपको बता दिया है कि ये चीज़ें आपको एटलीस्ट याद होनी चाहिए, क्योंकि जो आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है एक से दो नंबर के लिए उसके फॉर्मूले याद होना चाहिए, और मे बी आप फॉर्मूला याद कर लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। जैसे कुछ फॉर्मूले यहाँ पर दिए गए हैं, मैंने नोट करा दिए हैं। अब देखिए बात अगर स्केलन ट्रायंगल की बात करें, स्केलन ट्रायंगल्स क्या है, ऐसा ट्रायंगल जिसकी तीनों साइड्स आपकी क्या दी गई हैं डिफरेंट, और इसमें कहता है आप पैरामीटर निकालिए, पेरीमीटर निकालिए।
पेरीमीटर निकालने का मतलब होता है सारी साइड का आप क्या कर देते हैं सम, तो A plus B plus C हो जाएगा। लेकिन अगर कहते हैं सेमी पेरीमीटर निकालता है तो आप क्या कर दोगे, बाई टू कर दोगे, तो S equal to A plus B plus C by क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। तो आपकी एरिया निकालने का फॉर्मूला हो जाएगा one upon two base into height हो जाएगा। और उसके बाद अगर ट्रायंगल बेस और हाइट नहीं दिया गया है तो सिंपल सा चीज आप इस फॉर्मूले को यूज कर सकते हो, क्योंकि डेल्टा इक्वल टू क्या होता है, under root S into S minus A into S minus P into S minus क्या होता है, सी होता है। तो ये फॉर्मूला आप यूज करके आप आंसर निकाल सकते हो। ओके, उसके बाद अगर हम देखते हैं ट्रेंगल की बात करें, ट्रेंगल्स के बाद आपका इक्विलेटरल ट्रेंगल्स होता है। इक्विलेटरल ट्रेंगल्स ऐसा ट्रेंगल्स होता है जिसकी तीनों साइड्स आपस में क्या होती हैं, बराबर होती हैं। अगर ये ए है तो ये भी आपकी ए होगी और ये भी क्या होगी, ये तीनों साइड्स आपस में बराबर होती हैं, इसलिए पेरीमीटर आपका सिंपल सा चीज थ्री ए है। Altitude h equal to root three by two होता है, क्योंकि इक्विलेटरल ट्रायंगल्स में आपका अगर देखा जाए मीडियन जो हो गया, एल्टीट्यूड जो हो गया, एंगल बाइसेक्टर सारे एक पॉइंट पर होते हैं एंड परपेंडिकुलर होते हैं, तो h equal to root three by two A निकलता है। कैसे निकलता है, सपोज that अगर ये ए होगा, मीडियन का काम करेगा तो ये ए बाई टू आएगा और साथ में ये भी ए बाई टू आएगा, ये आपका 90 डिग्री, ये इसकी एच की वैल्यू इन्होंने डायरेक्ट लिखी है h equal to root three by two है। अगर इसमें हम पाइथागोरस थ्योरम लगाते हैं, अब याद रखिएगा कभी भी अगर हम पाइथागोरस थ्योरम यूज करते हैं तो पाइथागोरस में हाइपोटेन्यूज जो होती है वो सबसे बड़ी साइड होती है। हाइपोटेन्यूज जो होती है वो सबसे क्या होती है, बड़ी साइड होती है। हाइपोटेन्यूज कभी चेंज नहीं होता, अदर टू साइड्स हमेशा आपकी चेंज होती रहती हैं। तो फॉर्मूले के अकॉर्डिंग जो बनता है वो एच स्क्वायर इक्वल टू क्या बनता है, P square plus B square बनता है। यह होता है कर्ण पर बना वर्ग शेष दो भुजाओं के वर्ग के योग के बराबर होता है। इसीलिए हम आपको ये थोड़ा सा दिखा देते हैं कि ये कैसे निकल के आया। अगर ये आपका ट्रायंगल्स है, ये अगर आपके पास h दिया गया है, ये आपका a by two हो जाएगा, ये भी आपका a by two, ये a होगा, तो ये आपका हाइपोटेन्यूज बनेगा। तो a square equal to हो जाएगा ए स्क्वायर बाई फोर हो जाएगा प्लस का एच स्क्वायर होगा। तो यहाँ पर अगर आप A square minus A square by करो फोर करोगे तो यहाँ पर थ्री ए स्क्वायर, सॉरी इसको सॉल्व करोगे अगर आप तो ये स्क्वायर बाई फोर हुआ, तो ये हो जाएगा, सॉल्व करेंगे तो थ्री ए स्क्वायर बाई कितना हो जाएगा, four equal to H square हो जाएगा। तो h equal to under root three by two A निकल के आएगा, जो यहाँ पर निकला है h equal to root three by two A. अब एरिया निकालने का फॉर्मूला क्या था, one upon two base, base यहाँ पर कितना दिया गया ए, तो यहाँ पर लिख दिया ए, और हाइट हो गई एच, तो वन अपॉन टू ये हो गया, ए हो गया, और एच के प्लेस पे लिख दिया root three by two A, तो इसको सॉल्व कर देंगे तो root three by four A square निकलेगा। इसी वजह से ये सामने आपका लिखा गया है h equal to root three by four A square लिखा है। क्या लिखा है, root three by four A square, ये आपका फॉर्मूला दिया गया h equal to root three by four A square. Okay, तो ये रही बात आपके फॉर्मूला निकालने की। तो आपको एग्जाम में फॉर्मूला निकालना नहीं, आप सिंपल सा चीज है, फॉर्मूला याद होगा, इक्विलेटरल ट्रायंगल की area h equal to root three by four यार, या one upon two base into height, altitude निकालना है। तो इसीलिए हम आपसे कहते हैं कि अगर आप बैंक की प्रिपरेशन में हैं तो आपको इंसुलेशन के फॉर्मूले याद कर लेंगे तो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिट्स होगा।
ओके, देखिए यहाँ पर जैसे आपका लिखा है right angle triangle, right angle triangle की एरिया निकालने का formula one upon two base, base यहाँ पर बी हो गया, हाइट आपकी क्या होगी, पी हो गई। अगर पेरीमीटर कहेगा तो पेरीमीटर करने का मतलब तीनों साइड का आप क्या कर दो, सम, तो बेस हो गया, हाइट हो गया, परपेंडिकुलर हो गया, मतलब इन तीनों का क्या कर देंगे, सम कर देंगे। ओके, तो ये आपको पता चल जाएगा। उसके बाद आगे चलते हैं राइट एंगल ट्रायंगल्स के बाद, जैसे अगर आपसे कहा जाए क्वाड्रेटल, तो क्वाड्रेटल में क्या होता है, चारों साइड्स का मिल के जो बाउंड्री बनती है वो आपकी क्वाड्रेटल होती है। और क्वाड्रेटल की एरिया निकालने का formula one upon two into diagonal multiplication के साथ, मल्टीप्लिकेशन में डायगोनल होता है और हाइट का क्या होता है, सम। ये आपका दिखाया गया है one upon two A C, A C मतलब होता है डायगोनल और हाइट का क्या हो जाएगा, सम, मतलब H one plus H two हो जाएगा। उसके बाद आपका पेरीमीटर होता है, तो पेरीमीटर का मतलब होता है बाउंड्री का सम। पेरीमीटर का मतलब होता है बाउंड्री का सम, मतलब A B, B C, C D और डी ए, मतलब सिंपल सा चीज, चारों का आप क्या कर दोगे, सम, तो A B plus B C plus C D plus क्या हो जाएगा, D A, it's means boundary का क्या हो जाएगा, सम हो जाएगा। मे बी आपको ये समझ में आया होगा कि कैसे हमने ये आपको पेरीमीटर बताया। ये याद कर लोगे ज़्यादा बेनिफिट्स रहेगा, क्योंकि एग्जाम पॉइंट से आपको यहाँ पर सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है। रेक्टेंगल बहुत ही इंपॉर्टेंट, क्योंकि रेक्टेंगल और सर्किल ही आज ज़्यादातर आपके बैंक के एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। रेक्टेंगल की एरिया निकालने का formula length into breadth, rectangle का perimeter two L plus B होता है। रेक्टेंगल की आमने सामने की साइड्स आपस में बराबर होती है, इसलिए एल और एल टू एल हो गया, बी बी मिला के आपका टू बी हो गया, इसीलिए आपका लिखा जाता है टू एल प्लस बी लिखते हैं। और डायगनल यहाँ पर आपका नाइन्टी डिग्री का एंगल बनता है तो पाइथागोरस थ्योरम लग जाती है, इसलिए diagonal equal to under root L square plus B square हो जाता है। ठीक है, रेक्टेंगल के बाद आप पहुंचते हैं स्क्वायर। स्क्वायर की जो चारों साइड्स होती हैं वो आपस में बराबर होती हैं, इसलिए हम लिखते हैं फोर ए। स्क्वायर की चारों साइड्स आपस में बराबर होती हैं, इसलिए हम क्या लिखते हैं, फोर ए। एरिया आपकी ए स्क्वायर होती है, डायगोनल आपका ए रूट टू हो जाएगा। डायगोनल आपका कितना हो जाएगा, ए रूट टू हो जाएगा। क्लियर है ना। आगे ये फॉर्मूलेज दिए गए, मैं आपसे कहूँगा कि ये फॉर्मूले आप ज़रूर याद कर लेंगे, क्योंकि क्वेश्चंस लगाते समय फॉर्मूलों की बहुत आपकी ज़रूरत पड़ेगी। तो अगर हम बात करें पेरीमीटर निकालने के लिए, तो यहाँ पर पैरेललोग्राम में आमने सामने की साइड पैरेलल होने के साथ साथ बराबर भी होती है, इसलिए इसको टू ए प्लस बी लिखते हैं। एरिया इक्वल टू क्या होता है, बेस इंटू हाइट होती है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बेस आपका ए हो गया और हाइट आपकी क्या होगी, एच हो गई। ठीक है सर, थोड़ा प्लीज जूम कर दीजिएगा। ये हो गई पैरेललोग्राम की एरिया। नेक्स्ट पार्ट में देखते हैं क्या है।
आगे इसके देखते हैं पैरेललोग्राम के बाद जो अगला पॉइंट आता है रोम्बस। रोम्बस की सिंपल सा चीज, चारों साइड्स आपस में बराबर होती हैं, क्योंकि हिंदी में बोलते हैं समचतुर्भुज, चारों भुजाएँ बराबर, इसलिए पेरीमीटर आपका क्या हो जाएगा, फोर ए हो जाएगा। पेरीमीटर अगर आपके पास फोर ए हो गया, एरिया निकालने का formula one upon two into D one into क्या होता है, डी टू होता है, ठीक है। उसके बाद ट्रेपेजियम, इसको कहते हैं ट्रेपेजियम की एरिया निकालने का formula one upon two into sum of parallel side into क्या हो जाता है, हाइट, मतलब one upon two A plus B into क्या हो जाएगा, एच। और पेरीमीटर आपको पता है कि बाउंड्री का क्या होता है, सम होता है, तो इनफैक्ट ये हो जाता है। अब देखिए छोटा सा एक पार्ट हम आपको बताते हैं। जैसे मान लीजिए कोई एक ट्रायंगल दिया गया है, उस ट्रायंगल की साइड आठ है और छः है और दस है, और आपसे बोला जा रहा है इस ट्रायंगल की एरिया निकालो, क्या आएगा, मतलब if a triangles have the side eight six and ten, find the area of triangle. चलिए इसका रिप्लाई करिए, क्या आंसर आएगा। देखिए कभी भी अगर आपको ट्रायंगल की एरिया निकालने को पूछे तो अगर ट्रायंगल्स के जो पॉइंट्स, ट्रायंगल्स के जो साइड्स दी गई थी, अगर वो साइड्स अगर पाइथागोरस थ्योरम को सेटिस्फाइड कर जाएँ, तो आप हमेशा याद रखना कि बड़ी साइड को छोड़ के उन दो साइड को आपस में मल्टीप्लाई कर देना और दो से डिवाइड कर देना, आपका डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। जैसे यहाँ पर आठ इंटू छः divide by two, direct answer आपका चौबीस हो जाएगा। सेंटीमीटर होगा तो सेंटीमीटर स्क्वायर और मीटर होगा तो मीटर स्क्वायर। देखिए अगर हम यहाँ पर बात करें, ये राइट एंगल ट्रायंगल्स है, क्या है, राइट एंगल ट्रायंगल्स मान लो हो, तो अगर ये पाइथागोरस को सेटिस्फाइड करेंगे, क्योंकि आठ का स्क्वायर प्लस छः का स्क्वायर इक्वल टू दस के स्क्वायर के बराबर है, तो आप देख रहे हैं कि बड़ी साइड का स्क्वायर अदर टू साइड के सम के बराबर है। क्या है, अदर टू साइड का सम क्या हो जाएगा, टू साइड के स्क्वायर के सम के बराबर है। सॉरी, अदर्स एक साइड जो लार्जर साइड है आपकी टेन, इसका स्क्वायर अदर टू साइड के स्क्वायर के सम के बराबर हो गया। तो मतलब ये आपका क्या बन गया, सिंपल सा चीज पाइथागोरस थ्योरम को सेटिस्फाइड कर गया। तो आठ का स्क्वायर चौंसठ, छः का स्क्वायर छत्तीस, चौंसठ से सत्तर, चौंसठ और छत्तीस का सम अगर आप करोगे सौ, तो मतलब ये जो ट्रायंगल बनेगा इसमें बेस ये होगा आठ, हाइट कितनी हो गई छः, और ये बेस और परपेंडिकुलर आपस में चेंज हो जाएँ तो आप हमेशा याद रखिएगा कि इन दोनों का आपस में मल्टीप्लाई कर देना, तो आठ इंटू छः डिवाइड बाई टू आंसर आपका चौबीस आ जाएगा।
देखो फिर से एक बार मैं बताता हूँ, अगर आपसे कहा जाए कि ये कोई ट्रेंगल है, ध्यान दीजिएगा, इस ट्रेंगल की साइड एक की साइड आपकी ये छः है, ये आठ है और ये दस है, और आपसे कहा जाए इसकी एरिया निकालो इस ट्रेंगल की, तो देखिए हमेशा याद रखना कि कभी भी अगर बड़ी साइड का स्क्वायर करने पर अदर टू साइड के स्क्वायर के सम के बराबर हो जाए तो वो ट्रेंगल राइट एंगल ट्रेंगल बन जाता है। अगर राइट एंगल ट्रेंगल बन जाए तो हमेशा बड़ी साइड को छोड़कर रिमेनिंग दो साइड को मल्टीप्लाई करके दो से डिवाइड कर दोगे, ट्रेंगल की डायरेक्ट आपकी एरिया निकल आएगी। जैसे यहाँ पर देखें तो दस का स्क्वायर छः के स्क्वायर प्लस आठ के स्क्वायर के सम के बराबर है, मतलब ये राइट एंगल ट्रेंगल बन गया। तो यहाँ पर दो साइडें जो छोटी हैं आठ और छः, इनको मल्टीप्लाई करके दो से डिवाइड कर देंगे तो एरिया आपकी कितनी आ जाएगी, चौबीस आ जाएगी। अब रही बात की अगर हमारे दिमाग में आता है कि सर ये क्यों कैसा होता है, तो अगर आपके पास एक साइड आठ, एक साइड छः, एक साइड दस है, तो एक अभी हमने और फार्मूला आपको बताया था कि डेल्टा इक्वल टू होता है under root S into S minus A और क्या होता है इंटू एस माइनस बी और इंटू एस माइनस क्या होता है सी होता है। एस इक्वल टू होता है आपका A plus B plus C by two होता है, होता कि नहीं होता है। तो अगर आप इनका सम करोगे तो आठ छः चौदह दस चौबीस डिवाइड बाई टू मतलब कितना आ गया, बारह आ गया। दस छः सोलह आठ छः चौदह होता है ना, और इसको दो से डिवाइड करोगे बारह, तो यहाँ हो गया बारह, बारह में से आठ गया बच्चा चार, बारह में से छः गया बच्चा छः, बारह में से दस गया दो। इसको सॉल्व कर दोगे तो ये बारह तो आपका है, सॉरी यहाँ पर सॉल्व किया बारह, अब देखो ये चार है तो बाहर निकल के दो आ जाएगा, और यहाँ पर अगर आप मल्टीप्लाई करोगे छः दो बारह हो जाएगा, बारह बारह मिलके बारह बारह निकलेगा तो आपके पास चौबीस आ जाएगा। तो इस तरीके से भी आप आंसर निकाल सकते हो। लेकिन सबसे बेटर ऑप्शन ये होता है कि कभी भी अगर आपके पास कोई ट्रेंगल दिया गया है और ट्रेंगल की साइड्स में अगर आप देखेंगे कि पाइथागोरस थ्योरम सेटिस्फाइड हो रही है, तो आप नॉर्मली सिंपल करेंगे क्या कि बड़ी साइड को आप छोड़ देंगे, रिमेनिंग दो साइड बचेंगी उनको आपस में मल्टीप्लाई करके दो से डिवाइड कर दोगे और आपकी ट्रेंगल की एरिया, जैसे यहाँ पर नॉर्मली आठ छः दस दिया था, आप तुरंत देखें कि ये पाइथागोरस को सेटिस्फाइड किया तो इसको आप कैंसिल कर दें, आठ और छः को मल्टीप्लाई करके दो से डिवाइड कर दो, अड़तालीस को दो से डिवाइड किया, एरिया आपका चौबीस मीटर स्क्वायर हो जाएगा। अगर ये मीटर में होंगी, मीटर में होंगी, सेंटीमीटर में होंगी तो सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। तो हम आपसे ये कहना ज़रूर चाहेंगे कि आप फॉर्मूले ज़रूर याद कर लें, क्योंकि फॉर्मूले अगर आप याद कर लोगे तो आपके लिए ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा क्वेश्चंस लगाते समय। जैसे ये पहला क्वेश्चन आपका दिया गया है, प्लीज़ इस क्वेश्चन को बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन अगर आपको फॉर्मूला पता होगा तो ज़रा लगा पाएंगे। अगर फॉर्मूला नहीं पता है तो आपके लिए बहुत ही टिपिकल लगेगा, क्योंकि बिना फॉर्मूलों के कुछ नहीं। आरआरबी क्लर्क का जो एग्जाम होता है उसमें प्री के जो क्वेश्चन होते हैं बहुत ही आसान होते हैं, क्योंकि टाइम बहुत कम होता है। लेकिन अगर फॉर्मूला ही नहीं आपको पता होगा तो आप कैसे करोगे। इसलिए क्वेश्चन दिया है the diameter of a circle is 21 centimetre, what is its circumference, मतलब आपको इसकी परिधि निकालनी है वृत्त की। ठीक है, तो जैसे आपका वृत्त का नाम आए सारे आपके फॉर्मूले तुरंत वृत्त के घूमने लगे आपके दिमाग में और आपका आंसर आ जाएगा। एरिया हमेशा स्क्वायर फॉर्म में होती है, ठीक है, हमेशा एरिया और वॉल्यूम हमेशा क्यूब फॉर्म में होता है। चलिए सॉल्व करिए, it's very simple question for you.
देखिए सबसे बहुत ही सिंपल है क्वेश्चन लिखा है, एक वृत्त का व्यास 21 सेंटीमीटर, मतलब डायमीटर आपके पास कितना हो गया, 21 हो गया। और आपको पता है रेडियस जो होती है वो डायमीटर की हमेशा हाफ होती है, तो रेडियस कितनी हो जाएगी, इक्कीस बाई दो हो गई। अगर रेडियस आपकी 21 बाई टू निकल रही है, रेडियस आपकी क्या निकल रही है, 21 बाई टू, और आपका सरकमफ्रेंस निकालो तो सरकमफ्रेंस आपका टू पाई आर होता है। सरकमफ्रेंस कितना है, तो टू पाई आर, तो टू ये हो गया, पाई के प्लेस पर हो गया बाईस पच्चीस सात और रेडियस के प्लेस पर हो गया इक्कीस बाई दो। इससे ये कैंसिल हो गया, सात तीन इक्कीस, बाईस को तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास छाछठ सेंटीमीटर आपका आंसर आ जाएगा, 66 सेंटीमीटर आपका आंसर आ जाएगा जो कि सरकमफ्रेंस होगा। ओके, सभी का 66 निकल के आया है। चलिए अच्छी बात है, क्योंकि हमने पहले ही आपसे बोला था it's very simple question for you. अगर आपको फॉर्मूला याद है तो आपके लिए बहुत ही आसान क्वेश्चन होगा, छाछठ सेंटीमीटर। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया है, ये तो सभी का 66 सेंटीमीटर आ रहा है। अगला क्वेश्चन, ओके अलक नंदिनी जी मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार फॉर्मूलेस। ये स्केलन ट्रायंगल का फॉर्मूला था, ये इक्विलेटरल ट्रायंगल्स का, उसके बाद राइट एंगल ट्रायंगल्स एंड उसके बाद क्वाड्रिलेटरल्स एंड क्वाड्रिलेटरल के बाद रेक्टेंगल, रेक्टेंगल के बाद स्क्वायर और स्क्वायर के बाद पैरेललोग्राम, पैरेललोग्राम के बाद रोम्बस एंड रोम्बस के बाद ट्रेपेजियम और उसके बाद ये क्वेश्चन था जिसका आंसर 66 सेंटीमीटर आया था। और उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया गया है। क्वेश्चन कह रहा है एक आयत का जो क्षेत्रफल है उसकी चौड़ाई से 20 गुना है। एक आयत का जो क्षेत्रफल है उसकी चौड़ाई से क्या है, 20 गुना। मतलब सिंपल सा चीज, अगर चौड़ाई 10 होगी तो क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, 200 हो जाएगा। तो उस पर कह रहा है आयत का परिमाप जो है वो आपका पास 76 है, तो आयत की चौड़ाई क्या है। ओके welcome.
क्वेश्चन कह रहा है the area of rectangle is 20 times of its breadth, मतलब रेक्टेंगल की जो एरिया है वो ब्रेथ की 20 गुना है। The perimeter of rectangle is 76 centimetre, what is the breadth of the rectangles, मतलब आपको रेक्टेंगल की ब्रेथ बतानी है। एक आयत का क्षेत्रफल उसकी चौड़ाई से 20 गुना है, आयत का परिमाप 76 सेंटीमीटर है, तो आयत की चौड़ाई बतानी है। देखो अभी तक रिप्लाई नहीं आया तो मैं बताता हूँ सिंपल सा आयत का जो क्षेत्रफल, देखिए सिंपल सा चीज़ है, जैसे रेक्टेंगल की बात आए तुरंत आपके माइंड में आ जाए कि रेक्टेंगल की एरिया निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, लेंथ इनटू ब्रेथ। क्या होता है, लेंथ इनटू ब्रेथ। तो यहाँ पर रेक्टेंगल की एरिया मतलब लेंथ इनटू ब्रेथ हो गई कितनी, 20 टाइम्स ऑफ ब्रेथ, तो 20 टाइम्स ऑफ ब्रेथ हो जाएगा। तो लेंथ आपके पास कितनी आ जाएगी, 20। अब लेंथ आपके पास 20 आ गई, पेरीमीटर दिया गया है two L plus B equal to seventy six दिया गया, दो कैंसिल कर दो, दो तीन छः दो आठ सोलह, मतलब L plus B equal to कितना हो जाएगा, 38 हो जाएगा। अगर L plus B eight thirty eight हो जाएगा तो बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपके पास, 18 हो जाएगी, क्योंकि लेंथ 20 है, तो आंसर आपका कितना हो जाएगा, 18 सेंटीमीटर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, 18। ये आपका थर्ड हो जाएगा। अब देखो सिंपल सा चीज़ है, अगर ब्रिथ आपके पास 18 है तो लेंथ क्या हो जाएगा, 20 हो गई, मल्टीप्लाई कर दोगे तो कितना हो जाएगा, 360 हो जाएगा। तो 360 हो जाएगा तो सिंपल सा चीज़ उसका क्या है, 20 टाइम्स भी है। पेरीमीटर अगर आप निकालोगे तो आपका 76 भी आ रहा है, तो ये सिंपल सा चीज़ हो जाएगी कि आपके पास जो चौड़ाई हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, 18 सेंटीमीटर हो जाएगी। चलिए बताइए कितने लोगों को समझ में आया क्वेश्चन।
हो गया ना, सभी का 18 आ रहा है, ब्रिथ आपकी सभी की 18 आनी चाहिए। ठीक है, क्लियर है सर अनुराधा जी का? ओके, रिप्लाई अगर आ जाता है तो मैं क्वेश्चन नेक्स्ट तुरंत कर देता हूँ। आपका 18 सेंटीमीटर मतलब सिंपल सा चीज़, करेक्ट ऑप्शन आपका 3 हो जाएगा, 18 सेंटीमीटर। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन आपका स्क्रीन पर है, इसको सॉल्व करके बताइए क्या आंसर आएगा। क्वेश्चन कह रहा है the sum of the perimeter of square and the circumference of a circle, मतलब वर्ग के परिमाप, the sum of the perimeter of square and the circumference of the, वर्ग का परिमाप और वृत्त की परिधि का योग आपके पास इतना है, वृत्त का व्यास इतना है, तो वृत्त के क्षेत्रफल तथा वर्ग के क्षेत्रफल के बीच में आपको क्या बताना है, रेशियो बताना है। Find the ratio of the areas of circle to the area of square, circle to square आपको बताना है। ओके, अभिनव शर्मा एंड अजय सिंह का मैसेज आ चुका है। देखिए पहले मैं बताता हूँ क्वेश्चन को, थोड़ा ध्यान से देखिएगा। The sum of perimeter of square, square का जो पेरीमीटर होता है वो फोर ए होता है। अब देखो जैसे नाम आया स्क्वायर, माइंड में तुरंत आ जाए कि स्क्वायर की चारों साइड्स हमारी क्या होती हैं, बराबर होती हैं। स्क्वायर की जो चारों साइड्स होती हैं वो क्या होती हैं, बराबर होती हैं, इसलिए फोर ए हो गया। और उसके बाद plus circumference of the circle मतलब two pi r equal to ninety two. देखिए ये सब चीज़ें लिखने में तुरंत आपको समझ में आएँगी जब आपको फॉर्मूले याद है। सर्किल का सरकमफ्रेंस होता है two pi r and sir और स्क्वायर का जो पेरीमीटर होता है वो क्या होता है, four A. And the diameter of the circle, मतलब सिंपल सा चीज, डायमीटर दिया गया तो रेडियस आपके पास कितनी हो जाएगी, सात हो जाएगी। रेडियस अगर सात हो गई, फाइंड द रेशियो। अब देखो अगर आपका सरकमफ्रेंस निकालें तो सरकमफ्रेंस की वैल्यू हम निकाल सकते हैं क्योंकि टू पाई आर है, तो टू पाई के प्लेस पर बाईस बटे सात लिख दिया, रेडियस हमारी कट गई तो कट गया बाईस दूना चवालीस हो गया, तो four A equal to ninety two minus का क्या कर देंगे, फोर्टी फोर कर देंगे, क्यों टू रेडियस आपके पास सॉल्व करेंगे, बारह में से चार जाएगा सिंपली आठ आ जाएगा, एंड रिमेनिंग आठ में से चार जाएगा तो चार आ जाएगा, तो ए की वैल्यू आपके पास क्या आ जाएगी, बारह आ गई। ए की वैल्यू कितनी आ गई, बारह। अगर ए की वैल्यू बारह आ गई तो वृत्त का आपके क्षेत्रफल, वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, क्या होता है आर, आर मतलब है सेवन का स्क्वायर हो गया, और इसके अकॉर्डिंग चाहिए वृत्त का क्षेत्रफल था, वर्ग का क्षेत्रफल जो होता है वो ए स्क्वायर होता है, ए मतलब बारह इंटू बारह। इसको सॉल्व करेंगे, पाई की वैल्यू बाईस बटे सात हो गई, इंटू सात इंटू सात अपॉन हो जाएगा बारह इंटू क्या हो जाएगा बारह, सात से सात कैंसिल कर देंगे, दो से कैंसिल करेंगे छः आ जाएगा, दो से कैंसिल करेंगे तो कितना आ जाएगा ग्यारह आ जाएगा, ऊपर हो गया सतहत्तर, नीचे हो गया बहत्तर, तो आपके पास जो रेशियो आ जाएगा seventy seven is to seventy two हो जाएगा, जो कि हमारा ऑप्शन सेकंड हो जाएगा, सतहत्तर और बहत्तर। ओके, कितने लोगों को समझ में आया है प्लीज़ एक बार ध्यान से देखिएगा। हम आपको पहले ही एक पॉइंट बता चुके हैं कि क्वेश्चंस लगाने के लिए आपको फॉर्मूले याद होना चाहिए। कोई यहाँ पर कह रहा है the sum of the perimeter of square and the circumference of circle. Perimeter तो अगर हो गया स्क्वायर का फोर ए, सरकमफ्रेंस कितना हो गया टू पाई आर, इसकी वैल्यू 92 दी गई। बट अगर हमारे पास डायमीटर दिया गया है इस वृत्त का, तो आपको पता है डायमीटर अगर दिया गया तो रेडियस उसकी जस्ट क्या हो जाएगी, रेडियस जो होती है वो डायमीटर की हमेशा हाफ होती, तो रेडियस मिलने की वजह से हमें सरकमफ्रेंस मिल गया, इसकी वजह से हम साइड निकाल ले गए और इसको सॉल्व कर दिया तो हमें सतहत्तर बाई बहत्तर आया, सतहत्तर बाई बहत्तर मतलब seventy seven is to seventy two, जो कि हमारे पास ऑप्शन सेकंड हो गया। प्लीज़ रिप्लाई करिए कितने लोगों को समझ में आया, अगर समझ में आया तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा क्या है। चलिए रिप्लाई करिए प्लीज़, कितने लोगों को समझ में आया, अगर नहीं समझ में आया तो आप बताइए, मैं फिर से बता दूंगा, लेकिन समझ में सभी को आना चाहिए। रिप्लाई आ गए, clear sir, clear sir, okay okay, Alka Nandini ji okay. तो मे बी आपको ये समझ में आया कि ऑप्शन सेकंड आपका सही होगा, seventy seven is to seventy two, second option. Okay okay, Sir ratio of circle and area of square का फॉर्मूला क्या है? देखिए रेडियस तो हमारे पास सात निकली थी और साइड हमारे पास बारह निकली थी, तो अगर हम यहाँ पर वृत्त का क्षेत्रफल निकालेंगे तो पाई आर स्क्वायर होता है और इसका निकालेंगे तो ए स्क्वायर होता है। तो पाई की वैल्यू आपको पता है बाईस बटे सात, रेडियस हमारे पास सात थी, इंटू हमने सात सात इंटू सात कर दिया, क्या कर दिया सात इंटू सात। अब रही बात स्क्वायर, मतलब ये हो जाएगा बारह इंटू क्या हो जाएगा बारह, इससे ये कैंसिल हो गया, दो छः बारह और दो ग्यारह, ग्यारह को सात से मल्टीप्लाई किया था तभी सतहत्तर आ गया था और नीचे बारह छः बहत्तर आ गया था। ओके संजू कट्टा सी बी संजू जी, ओके सब समझ में आया कि सतहत्तर बाई बहत्तर कैसे आया। Seventy seven is to seventy two, तो seventy seven is to seventy two हमारा ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा सेकंड, सतहत्तर अनुपात बहत्तर हो जाएगा आपका आंसर। मतलब सतहत्तर अनुपात जो हो जाएगा वो किसके साथ आएगा, बहत्तर के साथ आएगा। ओके क्लियर है सभी को? चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ठीक है, सतहत्तर अनुपात बहत्तर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका स्क्रीन पर है। अब देखिए जैसे समांतर चतुर्भुज की बात आई तो आपको तुरंत पता हो जाना है कि ये समांतर चतुर्भुज की एरिया निकालने का। देखिए अगर हम पीछे आपको दिखाएँ तो आपने देखा था कि समांतर चतुर्भुज ये लिखा है पैरेललोग्राम, ठीक है। पैरेललोग्राम की एरिया निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, बेस इंटू हाइट होता है। क्या होता है, बेस इंटू हाइट। तो आप यहाँ पे लिखा गया है तो आप क्वेश्चंस लगाएँगे तो आपको पता चल जाएगा कि कैसे लगाना है। समांतर चतुर्भुज का आधार ऊंचाई का क्या है, दो गुना है, ठीक है। यदि समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल इतना है तो इसकी ऊंचाई कितनी है। चलिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चंस में भी आप सॉल्व करेंगे, ऑफकोर्स आपका आंसर आ जाएगा।
ओके, क्वेश्चन कह रहा है the base of parallelogram is twice its height, मतलब बेस जो है वो हाइट का क्या है, जस्ट ट्वाइस है। Its area of parallelograms, this is 338 square metre, then find the height of parallelogram. तो आपको पैरेललोग्राम की क्या बतानी, हाइट बतानी। वेरी गुड। ओके, हमने बोला कि फॉर्मूले बेस आपके क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, तो यहाँ पर जो कह रहा है समांतर चतुर्भुज का जो बेस है, आधार है, इसकी ऊंचाई का अगर हम हाइट को एक्स मानेंगे तो बेटा बेस आपके पास कितना हो जाएगा, समांतर चतुर्भुज का जो आधार है इसकी ऊंचाई का दो गुना है। आधार जो है मतलब यहाँ पर जो हो जाएगा बेस आपका क्या हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा। तो मल्टीप्लाई करोगे तो आपको ये क्या मिल जाएगा, कह रहा है the base of parallelogram is twice its height, मतलब हाइट का क्या है, दो गुना है। तो अगर एरिया निकालेंगे तो बेस इंटू हाइट, तो ये two x square equal to three thirty eight हो जाएगा। दो से उड़ा दिया, वन छः दो एक दो, दो छः बारह, दो अठारह, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तेरह। तो आपके पास हाइट कितनी हो जाएगी, तेरह सेंटीमीटर हो जाएगी। ओके, चलिए क्लियर है इस क्वेश्चन को, बहुत आसान क्वेश्चन था। मैंने पहले ही बोला था कि फॉर्मूले अगर आपको याद हैं तो कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। इट्स मीन्स फॉर्मूला आपको याद है तो आपका आंसर आ जाएगा। सभी का हो गया, आपका करेक्ट आंसर आपका फर्स्ट आएगा तेरह सेंटीमीटर। चलिए तेरह सेंटीमीटर के बाद अगला देखते हैं। और हाइट पूछा था, हाइट इक्वल टू हमने एक्स माना था, इसलिए आपके पास तेरह सेंटीमीटर आएगा और तेरह सेंटीमीटर फर्स्ट ऑप्शन होगा। चलिए next question. Okay Sanju ji of course upload हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपका दिया गया है, इस क्वेश्चन को सॉल्व करके क्वेश्चन कह रहा है the perimeter of rectangle is 160 metre and difference of two sides is 48, find the side of square whose area is equal to the area of this rectangle.
हाँ, ज़्यादातर क्वेश्चन आपके रेक्टेंगल और सर्किल के आपके बैंक में आते हैं। Rectangle, circle and area of sector के क्वेश्चन डिपेंड करके आते हैं, और आपके कोन का क्वेश्चन कभी-कभी आता है। हाँ, कुछ फार्मूले आपको और भी लिखने हैं साक्षी, जैसे आपका क्यूब का फार्मूला, क्यूबाइड का फार्मूला एंड सिलेंडर का फार्मूला एंड कोन का फार्मूला एंड स्क्वायर के फार्मूले आपको अपने आप नोट कर लेने हैं। क्योंकि मैंने आपको इसलिए कहा क्योंकि फार्मूले आप नोट भी कर सकते हो, क्योंकि फार्मूले याद कर लोगे तो आपके लिए ज़्यादा हेल्पफुल होगा साक्षी जी। अब देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है, the perimeter of rectangle is 160 metre. Rectangle का जो पेरीमीटर है कितना है 160, तो यहाँ पर आप नॉर्मली लिख दिए पेरीमीटर का फॉर्मूला हो गया two L plus B equal to 160 हो गया। क्या हो गया, पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल अगर आप निकालते हैं तो ये क्या हो जाएगा, 2 ब्रैकेट में हो जाएगा L plus B equal to 160 हो गया। अगर two L plus B 160 हो जाएगा तो एल प्लस बी कितना हो जाएगा, 80 आ जाएगा, क्योंकि पेरीमीटर अगर आप निकालते हैं तो पेरीमीटर जो निकालने का जो आपके पास फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, 2 ब्रैकेट में आपका L plus B equal to 160 हुआ। कितना हुआ 160। अगर 160 हुआ तो यहाँ पर L plus B की वैल्यू कितनी हो गई 80। एक कंडीशन ये मिल गई। And the difference of the sides मतलब डिफरेंस मतलब L minus B equal to आपके पास 48। सॉल्व करोगे तो यहाँ पर टू एल इक्वल टू हो जाएगा 128, तो L की वैल्यू आपके पास कितनी आ जाएगी 64 आ जाएगी। L की वैल्यू 64 आ जाएगी तो B की अगर निकालोगे 64 में से 48 को माइनस कर दोगे, 64 माइनस 48 अगर आप कर दोगे तो 14 में से 8 जाएगा 6 और 6 में से 4, 5 में से 4 जाएगा 1, कितना हो जाएगा 16 हो जाएगा। ठीक है, लेंथ मिल गई, ब्रेथ मिल गई। अब आपकी इसकी एरिया निकालोगे तो चौंसठ इंटू क्या हो जाएगा 16। अब बट अगर ये जो एरिया है वो स्क्वायर की एरिया के बराबर है, स्क्वायर की एरिया ए स्क्वायर, तो इसको आप आठ इंटू चार का होल स्क्वायर लिख सकते हो, ए स्क्वायर। तो ए की वैल्यू आपके पास 32 हो जाएगी, तो साइड आपके पास कितनी आ जाएगी 32 आ जाएगी। कितनी आ जाएगी 32 मीटर हो जाएगी, और ये आपका फर्स्ट ऑप्शन होगा। अब देखिए जैसे क्वेश्चन आपका क्या कह रहा था, the perimeter of rectangle. ध्यान दीजिएगा रेक्टेंगल का जो पेरीमीटर होता है वो टू एल प्लस पी कितना हो गया 160, तो एल प्लस पी की वैल्यू आपके पास कितनी आ गई 80 आ गई। डिफरेंस ऑफ टू साइड कितना हो गया 48, तो L minus P equal to 48 हो गया। सॉल्व कर देंगे तो टू एल इक्वल टू कितना हो गया एक सौ अट्ठाईस, आठ चार बारह, एक सौ अट्ठाईस हो गया, और एल की वैल्यू चौंसठ आ गई। एल की वैल्यू चौंसठ आ गई तो सिंपल सा चीज़ है चौंसठ ये हो गई, चौंसठ और सोलह का सम करो, ऑफकोर्स चौंसठ से सत्तर दस अस्सी। लेंथ और ब्रेथ आपको मिल गई, लेंथ और ब्रेथ मिल गई तो सिंपल सा चीज एरिया रेक्टेंगल की निकली, बट रेक्टेंगल की जो एरिया है वो स्क्वायर की एरिया के बराबर है। क्वेश्चन कह रहा था find the sides of the square whose area is equal to the area of the this rectangle, तो इसको सॉल्व करेंगे तो आपके पास बत्तीस मीटर आ जाएगा।
चलिए बताइए कितने लोगों को समझ में आया कि 32 मीटर भुजा निकलेगी स्क्वायर की, समझ में आया? ओके, प्लीज रिप्लाई करिए कितने लोगों को समझ में आया कि 32 मीटर ये वर्ग की भुजा होगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है हमारा। यस सर, चलिए अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है, the perimeter of two square 24 and 32 square का perimeter, the perimeter of a third square is equal to the area, the perimeter of a third square equal in area to the sum of these इस एरियाज स्क्वायर। दो वर्गों का परिमाप 24 और 32 सेंटीमीटर, इन वर्गों के क्षेत्रफल के बराबर तीसरे वर्ग का परिमाप ज्ञात किया है। The perimeter of third square equal in area to the sum of the areas of these square. मतलब कहने का मतलब है स्क्वायर की आपकी क्या बतानी है, पेरीमीटर बतानी, लेकिन इसकी जो एरिया है वो उन दोनों के स्क्वायर के सम के एरियाज के बराबर है। मतलब दो स्क्वायर को मर्ज करके एक तीसरा स्क्वायर बनेगा और जो तीसरा स्क्वायर बनेगा उसकी जो एरिया होगी इन दोनों के स्क्वायर की एरियाज के क्या होगा, बराबर होगा। तो आपको तीसरा जो स्क्वायर बनना है उसका पेरीमीटर आपको बताना है। रूबी कनौजिया जी कह रही सर समझ में नहीं आया, क्या नहीं समझ में आया, प्लीज़ उसको एक बार फिर से आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आया। क्वेश्चन को एक बार रिपीट करके पढ़िए तो समझ में आ जाएगा कि कैसे आया।
अब देखो कह रहा है the perimeter of square, ये पेरीमीटर है पहले स्क्वायर का। पहले स्क्वायर का पेरीमीटर अगर आपके पास 24 है तो साइड आपकी 6 हो जाएगी, क्योंकि आपको पता है कि फोर ए पेरीमीटर होता है, तो फोर ए होगा तो साइड आपकी 6 निकले, ये आपके पास 32 है तो ये आपका 8 हो जाएगा। तो एक का आपका साइड 6 है और दूसरे का क्या है 32, तो इसकी एरिया 36, इसकी एरिया 64, इन दोनों की एरिया के सम के बराबर तीसरे की एरिया है, तो मतलब तीसरे की एरिया आपकी 100 हो जाएगी, तो मतलब ए स्क्वायर 100, तो ए की वैल्यू 10 हो जाएगी, तो पेरीमीटर चार इंटू दस इक्वल टू कितना हो जाएगा, 40 हो जाएगा। फिर से एक बार समझना, देखो अगर आपको पता है कि पेरीमीटर जो होता है, पेरीमीटर का मतलब होता है चारों साइड का सम, पेरीमीटर का मतलब होता है चारों साइड का सम, तो फोर ए इक्वल टू कितना हो गया 24, तो ए इक्वल टू कितना हो गया 6, तो अगर ए इक्वल टू ये 6 निकला, फिर चार ए इक्वल टू बत्तीस, तो ए की वैल्यू कितनी हो गई 8। अगर ये छ-, 36 हो जाएगी और ये आपकी 64 हो जाएगी, छः छंग छत्तीस आठ आठ चौंसठ हो जाएगा। 36 और 64 का सम कर दिया तो ये दोनों की एरिया का सम आया 100, यही जो सम है वो तीसरे स्क्वायर की एरिया है, तो तीसरे स्क्वायर की एरिया 100 है तो साइड 10 होगी, अगर साइड 10 होगी तो पेरीमीटर आपके पास कितना हो जाएगा, 40 हो जाएगा। प्लीज फिर से एक बार देखिएगा, हमने कहा पहला जो स्क्वायर है उसका पेरीमीटर आपके पास 24 है तो साइड कितनी हो गई 6, दूसरा जो स्क्वायर है उसका पेरीमीटर आपके पास 32 है तो उसकी साइड कितनी हो गई 6, अगर साइड 6 तो स्क्वायर छत-, एरिया 36, साइड 8 तो एरिया 64, इन दोनों की एरिया के सम के बराबर तीसरा है तो इन दोनों को सम कर दो तो 100 एरिया होगी तीसरे वाले की। अगर 100 एरिया हुई तीसरे वाले की तो इसकी साइड कितनी हो गई 10, अगर साइड 10 होगी तो पैरामीटर क्या हो जाएगा 40 हो जाएगा। कितने लोगों को समझ में आया ये क्वेश्चंस? नेटवर्क स्लो होने की वजह से कभी-कभी लेट आता है, ठीक है, रिफ्रेश करो तो may be time to time आपका आता रहेगा। चलिए, कितने लोगों को ये समझ में आया कि 40 से-, सेंटीमीटर कैसे आया पेरीमीटर? अगर समझ में आया तो चलते हैं अगला question. Okay Anuradha ji clear sir, Sanju ji very good, समझ में आपको आ रहा है। Anuradha ji very good, answer आ रहा है 40 सेंटीमीटर, सभी के आपका पेरीमीटर तीसरे का निकल के आ गया है। चलते हैं अगला क्वेश्चन देते हैं, और 40 आ चुका है तो अगला क्वेश्चन हमारा देखते हैं क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, क्वेश्चन कह रहा है it took 15 second to cross a rectangular field diagonally, मतलब अगर वो डायगनली चलता है तो सिंपल सा चीज उसे 15 सेकंड लगते हैं। Walking at the rate of speed of 52 metre per minute, मतलब अगर किसी भी वो रेक्टेंगल को 52 मीटर पर मिनट की स्पीड से चलता है तो उसे आपको 15 सेकंड लगते हैं। लेकिन अगर वो साइड के थ्रू जाता है तो उसे उसका उतना ही समय लगता है, लेकिन स्पीड 68 मीटर पर मिनट है। तो आपको बताना है कि वो जो रेक्टेंगल है उसकी एरिया क्या होगी। चलिए देखते हैं क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं। मान लीजिए ये आपका कोई रेक्टेंगल है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, अच्छा क्वेश्चन है। अगर हम डायगनली जाएँगे तो आप ऐसे जाओगे, तो मतलब ये डिस्टेंस आपने चली, लेकिन ये जो डिस्टेंस है वो डायगनल है, तो आपको पता है d equal to D square equal to होता है L square plus B square होता है, ठीक है, ये आपका डायगनल का फॉर्मूला होता है। अब रही बात ये डिस्टेंस अगर आप जाओगे तो अगर ये डिस्टेंस जाओगे तो ये डायगोनल ही तो डिस्टेंस हो गई, तो आपको पता है स्पीड इक्वल टू क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम होता है, तो डिस्टेंस इक्वल टू हो जाएगा स्पीड इंटू टाइम। लेकिन ये जो डिस्टेंस है वो L square plus B square होगी। स्पीड आपकी कितनी है पहले के केस में, 52 मीटर मिनट लगाना है तो सेकंड कर दो, इंटू 15 हो गया, 15 चक्कू कितना हो गया, 60 हो गया, मतलब सिंपल है यहाँ पर 13 आया। मतलब ये डिस्टेंस आपके पास जो आई, ये डिस्टेंस जो होगी, डिस्टेंस यहाँ पर डी को हम स्मॉल, स्मॉल डी लेना चाहें तो लग ले सकते हैं क्योंकि स्मॉल ले रहे हैं। तो यहाँ पर डी की वैल्यू आपके पास कितनी आ गई, 13। अगर डी की वैल्यू 13 आ गई तो डी स्क्वायर की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 169 equal to L square plus B square हो जाएगी। मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक की वैल्यू 13 है, लेकिन स्क्वायर फॉर्म में होगी तो 169 हो जाएगी। लेकिन दूसरा कैंडिडेट जो जा रहा है वो ऐसे जा रहा है, जो ऐसे जाएगा तो कितनी लेंथ चलेगा, एल प्लस बी चलेगा। अगर ये एल प्लस बी गया तो ये आपकी डिस्टेंस होगी, लेकिन स्पीड क्या रही आपके पास, 68 मीटर पर मिनट, तो डिवाइड बाई 60 इंटू कितना हो जाएगा, टाइम उतना ही, 15 चक्कू 60 मतलब 17, मतलब यहाँ से आपके पास एल प्लस बी की जो वैल्यू आई है वो कितनी हो गई आपके पास, 17 हो गई। तो ये हो जाएगी L plus B equal to हो जाएगी 17 हो जाएगी, ये निकली और ये निकली। आपको निकालना क्या है, एल बी, क्योंकि एरिया चाहिए।
अब आपको पता है सिंपल कि L plus B का जो होल स्क्वायर होता है वो L square plus B square plus आपका टू एल बी होता है। L plus B की वैल्यू आपके पास सत्रह है तो सत्रह का स्क्वायर टू एट्टी नाइन माइनस का one sixty nine divide by two अगर कर दो, सॉरी, इक्वल टू आप क्या कर दो टू एल बी। तो इसको अगर आप सॉल्व करोगे तो एल बी इक्वल टू कितना हो जाएगा, अगर आप निकालोगे तो यहाँ पर हो जाएगा one eighty nine minus one sixty nine मतलब जीरो, आठ में से छः गया दो और दो में से एक, डिवाइड बाई टू हो जाएगा तो एल बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी साठ, इसलिए आपका आंसर हो जाएगा डी सिक्सटी मीटर स्क्वायर। देखिए ये समझाने के लिए मैंने सारे के सारे फॉर्मूले आपको बताए हैं, अदरवाइज इतना टाइम नहीं लगेगा क्योंकि नॉर्मली आपको फॉर्मूला लिखना नहीं होता है, आप अपने लिए करोगे तो सब कुछ बताने की ज़रूरत नहीं होती है। भाई अगर यहाँ से यहाँ तक गया तो यहाँ पर आपको नॉर्मली अगर देखिए आप अपने लिए लगाओगे तो कितना लगाओगे, मैं एक बार फिर से बता देता हूँ। नॉर्मली आप लिख दोगे ये स्क्वायर है, इस तरह गया तो L square plus B square equal to speed into time. तो अपने लिए अगर आपको लगाना एग्जाम में बावन बाई साठ इंटू चार, चार से कैंसिल कर दिया पंद्रह, सॉरी यहाँ पे पंद्रह है तो यहाँ पर पंद्रह से कैंसिल कर दिया चार, चार मतलब तेरह, तो यहाँ पर आपकी वैल्यू कितनी निकल के आ गई, तेरह आ गई, L square plus B square. ये डी की वैल्यू निकल के आई, तो अगर डी की वैल्यू आपके पास निकल के आई तो L square plus B square equal to D होता है, तो ये हो जाएगा वन सिक्सटी नाइन हो जाएगा। कितना हो जाएगा वन सिक्सटी नाइन। अगर एल प्लस बी की वैल्यू निकालोगे सिंपल तो आपके पास कितनी आ जाएगी, सत्रह आ जाएगी, ये आ जाएगी। और आपको पता है एल प्लस बी का होल स्क्वायर मतलब सत्रह का स्क्वायर आप कर दोगे तो आपके पास कितना हो जाएगा टू एट्टी नाइन माइनस का one sixty nine divide by two equal to L B हो जाएगा और एल बी की वैल्यू आपके पास साठ आ जाएगी। ठीक है, आपको अपने लिए जब करना होगा तो आपको किसी को करके दिखाना नहीं कि कैसे आ रहा है, और एरिया आपके पास सिक्सटी मीटर स्क्वायर आ जाएगी। अलग नंदिनी जी मैंने फिर से आपको बता दिया क्वेश्चन। कुछ बच्चों का कहना है नेटवर्क प्रॉब्लम है तो प्लीज़ रिफ्रेश कर लीजिए। ओके, एरिया आपकी सिक्सटी मीटर स्क्वायर। आगे चलते अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। साक्षी निमेश जी रिफ्रेश कर दीजिए। ओके, अलग नंदिनी कहती हैं क्लियर हो गया। चलिए अगर आपको क्लियर हो गया तो एरिया आपके पास कितनी हो निकल के आ जाए सिक्सटी मीटर स्क्वायर।
ओके, चलिए अभी सभी को क्लियर हो गया कि एरिया आपकी कितनी हो गई, 60 मीटर स्क्वायर, और क्वेश्चन में ऑप्शन नंबर डी आपका जाएगा 60 metre square. Okay, 60 metre square सभी का आंसर आ रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, इसकी एरिया निकालना है। ये हमेशा याद रखना कि अगर कोई सर्किल दिया गया है और उसका एरिया ऑफ सेक्टर निकालने का फॉर्मूला होता है theta upon 360 into pi R square. ये आपका फॉर्मूला होता है एरिया ऑफ सेक्टर निकालने का, theta upon 360 into pi R square, theta upon 360 into pi R square, ये एरिया ऑफ सेक्टर निकालने का फॉर्मूला होता है। ओके साक्षी निमेश जी, आपको हम रिपीट कर देंगे एक बार क्वेश्चन ये वाला ट्राई करिए। देखिए अगर इस क्वेश्चन में कह रहा है दिए गए चित्र में OED और OAB, OED और OAB त्रिज्या के वृत्तखंड है जिसका केंद्र O है, तो रंगे हुए भाग का क्षेत्रफल, मतलब आपको इसकी एरिया निकालनी है। अगर आप इसकी एरिया निकालनी है तो आपको पता है कि एरिया ऑफ सेक्टर का जो फॉर्मूला होता है थीटा अपॉन 360 होता है। तो थीटा कितना है आपका 45 अपॉन 360 इंटू पाई कॉमन ले लीजिए तो दोनों की रेडियस का स्क्वायर का क्या हो जाएगा डिफरेंस। तो यहाँ पर 4 का स्क्वायर 16, 3 का स्क्वायर 9 हो जाएगा। तो इसको आप सॉल्व करोगे 45 से 5, 9 45, 9 से कैंसिल कर दो, 9 5 45, 9 4 36, 5 वन ज़ा फाइव एट ज़ा, तो इसको वन अपॉन एट इंटू बाईस बटे क्या हो गया 7, 16 में से 9 गया 7, 7 से 7 आपका क्या हो गया कैंसिल हो गया, 7 से 7 आपका क्या हो गया ये कैंसिल हो गया, 2 से कैंसिल करेंगे 4, 2 से कैंसिल करेंगे 11, तो आंसर आ जाएगा eleven by four metre square आ जाएगा। ओके साक्षी निमेश जी, मैंने आपका कमेंट पढ़ लिया है, इस क्वेश्चन को ध्यान दीजिएगा। अगर कोई सर्किल दिया गया है, ठीक है, और सर्किल का ये सेंटर है उससे ये पोर्शन दिया गया है और आपसे कह रहा है कि एरिया ऑफ सेक्टर निकालो, तो एरिया ऑफ सेक्टर निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो होता है theta upon 360 into pi R square होता है। तो थीटा आपका कितना है 45 अपॉन थ्री पाई आर, दो, मतलब आप पहले इस पूरे वाले पोर्शन का निकालोगे, ओके, पहले इस पूरे वाले पोर्शन का आप निकालोगे और इस पहले पूरे पोर्शन निकालने के बाद जो भी आप बचेगा उसके बाद इस वाले पोर्शन का निकालोगे और दोनों को आपस में क्या कर दोगे माइनस कर दोगे, क्या कर दोगे माइनस कर दोगे, तो ये वाले पोर्शन की आपकी एरिया निकल आएगी। Okay Sanju ji, eleven by two metre square आपकी क्या हो जाएगा, मीटर पर सेकंड नहीं होगा, एरिया है, स्पीड नहीं है संजू जी, एरिया है, एरिया मीटर स्क्वायर में होगी, मीटर पर सेकंड स्क्वायर आपकी स्पीड की यूनिट होती है। यहाँ रंगे क्षेत्रफल निकालना है इसलिए इलेवन बाई फोर क्या हो जाएगा मीटर स्क्वायर, ग्यारह बाई चार मीटर स्क्वायर हो जाएगा आपका आंसर, जो कि ऑप्शन में पहला नहीं है, दूसरा नहीं, तीसरा नहीं, चौथा है, तो ये eleven by four metre square हो जाएगा।
कुछ लोगों को समझ में आया होगा, कुछ लोगों को मे भी हो सकता समझ में ना आए, तो मैं आपको फिर से बता देता हूँ कि एरिया ऑफ सेक्टर निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो theta upon three sixty into pi r square होता है। क्या होता है? Theta upon three sixty into pi r square होता है। थीटा की वैल्यू आपके पास 45 है, अपॉन थ्री सिक्सटी हो जाएगा। देखिए अलग नंदिनी जी समझिएगा, एरिया ऑफ सेक्टर निकालने का formula theta upon three sixty into pi r square होता है। ये होता है, थीटा की वैल्यू 45 है, अपॉन 360 हो गई पाई। अब दो बार निकलेगी, पहले इसकी निकालोगी फिर इसकी निकालोगी, तो दोनों में कॉमन क्या होगा, theta upon three sixty pi common हो गया, तो R one square minus R two मतलब सोलह माइनस नौ कर देंगे, बस हो जाएगा पैंतालीस वन एट ज़ा हो गया। पाई की वैल्यू आपके पास बाईस बाई सात हो गई, ये सात से सात कैंसिल, दो चार और दो इलेवन, तो इसको सॉल्व कर दोगे तो इलेवन बाई फोर आ जाएगा। तो आपके पास eleven by four metre square, correct option जो जाएगा वो क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा, eleven by four metre square. काफ़ी लोगों को समझ में आया होगा मे बी। चलिए रिप्लाई करिए इस क्वेश्चन को, कितने लोगों को समझ में आया है। आप पूरा यहाँ से यहाँ तक निकालो पहले, फिर आप इतना निकालो, तो इसको जब सब्सट्रैक्ट करोगे तो ये वाला पोर्शन की ही एरिया आपकी निकल के आ गई, फैट पोर्शन की ही आ जाएगी। आउटर माइनस इनर, ओके हाँ, आउटर सर्किल आपको मतलब आउटर पोर्शन मतलब यहाँ से यहाँ तक, उसके बाद यहाँ से यहाँ तक, तो चार वो माइनस कर देंगे सोलह हो जाएगा, तीन की वजह से आपका कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। चलिए रिप्लाई करिए कितने लोगों को समझ में आया। यस सर, अभिनव शर्मा, सभी का answer eleven by four metre square आएगा, ग्यारह बटे चार मीटर स्क्वायर, ठीक है, eleven by four metre square ये आपका दिया गया, फोर्थ ऑप्शन दिया गया है eleven by four metre square. सभी को समझ में आया। चलिए दो तीन क्वेश्चन आपके हैं जिनका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और घर पे ट्राई करिए। Okay, eleven by four metre square, eleven by four metre square option fourth होगा। ओके ठीक है, करेक्ट ऑप्शन आपका फोर्थ होगा, eleven by four metre square, ग्यारह बटे चार मीटर स्क्वायर, ठीक है, फोर्थ ऑप्शन ग्यारह बटे चार मीटर स्क्वायर। इस क्वेश्चन का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, और इस क्वेश्चन का भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
ठीक है, और ये आपका टॉपिक एक नंबर का होता है। इसके लिए आप, इसके लिए आप फॉर्मूले को आप याद कर लीजिए। अगर आप फॉर्मूले याद कर लोगे तो आपके लिए काफ़ी बेनिफिट्स होगा। जितना ज़्यादा आप फॉर्मूले याद करेंगे, मैंने आपको फॉर्मूला बताया, आपको ट्रायंगल के फॉर्मूले याद हो जाना चाहिए इस, और उसके बाद क्वाड्रेटल के आपके फॉर्मूले, क्वाड्रेटल के फॉर्मूले याद कर लेना चाहिए, ठीक है, क्वाड्रेटल के, और उसके बाद आपके पास सर्किल के, ठीक है, ट्रायंगल्स में आपका इक्विलेटरल, आइसोसेल्स एंड स्केलन हो जाए, क्वाड्रेटल में रेक्टेंगल, रोम्बस, ट्रेपेजियम, ठीक है, और पैरेललोग्राम के फॉर्मूले, उसके बाद सर्किल का cube, cuboid, cylinder, cone, sphere, और इतने फॉर्मूले अगर आप याद कर लोगे तो सिंपल सा चीज़ आपको याद हो जाएँगे, ठीक है। एक बार थोड़ा सा जूम कर दीजिए, कुछ बच्चे कह रहे हैं आ, आ, ओके, एक बार जूम कर दीजिए सर प्लीज़, क्वेश्चंस बच्चों के स्क्रीनशॉट ले लें। ये हो गया, चलिए इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके नेक्स्ट, ओके ठीक है, ओके बिल्कुल वीडियो अपलोड हो गया प्लीज़, ठीक है। तो आप इन क्वेश्चनों को आप लगाइए और फॉर्मूले आप याद करो और टेस्ट पेपर आप लगाते रहिए, क्योंकि एग्ज़ाम बहुत ही जल्दी आपका होने वाला है, ठीक है। तो हम ये ज़रूर कहना चाहेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन लगाएँ और टेस्ट पेपर की एनालिसिस ज़रूर करें, क्योंकि स्पीड उसी से आपकी बढ़ेगी, ठीक है। तो आज की क्लास हम यहीं पे समाप्त करना चाहेंगे और आपसे कहेंगे कि आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन लगाएँ। Okay, thank you, bye bye.